Hello everyone, welcome to my YouTube channel Technical Civil Engineer. Friends, Technical Civil Engineer YouTube channel में आज हम बात करेंगे आपकी जो है नया पॉइंट है आपका क्यूरिंग। क्यूरिंग क्या है आपका, जब आप साइट पर वर्क करते हैं as a supervisor, as a site engineer, तो आपको जो है वहाँ पे क्यूरिंग करवानी होती है, क्योंकि जो भी आप जो है, चाहे आप प्लिम प्लिंथ बीम की कास्टिंग करवाएँ, चाहे आप कॉलम की कास्टिंग करवाएँ, चाहे आप ब्रिक मैशनरी करवाएँ, स्टोन मैशनरी कराएँ, स्लैब की कंस्ट्रक्शन करें, कुछ भी करें आप कास्टिंग, आपको क्या होता है कि प्रॉपर जो है उसकी जब आप जो है मोटार का उसमें यूज करते हैं तो प्रॉपर जो है आपको उसमें तराई यानी कि क्यूरिंग जो है करनी होती है। क्यूरिंग को हम बोलते हैं आपका तराई करना, लेकिन आप एक इंजीनियर हैं तो आप कहेंगे क्यूरिंग करना। साइट पर आपको अगर जो है मैसन को या लेबर को जो आपको समझाना है तो आप कहेंगे तराई करनी है इसकी प्रॉपर, वो होनी चाहिए। एज अ साइट सुपरवाइजर का काम होता है कि प्रॉपर जो है वो साइट पर क्या हो कि क्यूरिंग जो है करवाए, और वो ये चेक करे कि प्रॉपर जो है आपकी शटरिंग किस तरीके से हो रही है, ब्लॉक कवर जो है आपके यूज हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं, ये सब जो है साइट सुपरवाइजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और चेक करना उसको जो है एज अ साइट इंजीनियर उनकी भी जो है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है होती है। क्यूरिंग में देखिए सबसे पहले क्या है, concrete attains 75% strength in जो है सेवन डेज, यानी कि क्या होता है कंक्रीट को जब हम यूज करते हैं, यानी कि मोटार को जब हम यूज करते हैं तो आपका क्या होता है कि मोटार जो है सात दिन के भीतर यानी कि सेवन डेज में वो अपनी जो है 75% स्ट्रेंथ यानी कि सामर्थ्य को जो है ग्रहण कर लेता है, यानी कि 75% स्ट्रेंथ कंक्रीटिंग करने के आफ्टर जो है सेवन डेज जो है वह अगर आप तराई कर रहे हैं तो वह स्ट्रेंथ जो है गेन कर लेता है। Concrete attains 90% strength in जो है 28 डेज, यानी कि क्या होता है कंक्रीट जो है आपका जैसे ही आप कंक्रीट करते हैं, चाहे आप प्लिंथ बीम में करें, कॉलम की कास्टिंग करें, बीम की कास्टिंग करें, तो क्या होता है कि आपका कंक्रीट जो है 95% स्ट्रेंथ गेन कर लेता है आफ्टर जो है 28 डेज। अब हम बात करते हैं as per Indian standard the temperature of concrete curing should be, यानी कि भारतीय मानक के अनुसार, एज पर इंडियन स्टैंडर्ड भारतीय मानक के अनुसार the temperature of concrete curing should be, यानी कि कंक्रीट की तराई करने का जो तापमान होना चाहिए किसके किसके स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग, भारतीय मानक इंडियन स्टैंडर्ड के according 27 degree Celsius plus minus two degree Celsius, यानी कि प्लस माइनस क्या है, ये आपका टॉलरेंस है, यानी कि जो है 27 डिग्री में आपका 2 डिग्री ज़्यादा हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, 29 डिग्री भी चल जाएगा, अगर 25 डिग्री सेल्सियस है तो वह भी चल जाएगा, plus minus two degree Celsius, इसलिए जो है टॉलरेंस के रूप में जो है आपका रखा जाता है। तो भारतीय मानक के अनुसार कंक्रीट की जब आप साइट पर जो है क्यूरिंग करते हैं, तराई करते हैं, तो उस टाइम आप जो है प्रॉपर जो है टेम्परेचर को थोड़ा जो है देख सकते हैं कि प्रॉपर टेम्परेचर जो है कितना है। 27 डिग्री सेल्सियस अगर आप जो है इसके आसपास जो है टेम्परेचर रखते हैं तो काफ़ी अच्छी जो है क्यूरिंग जो है आपकी होगी, जो भी आपका कंक्रीट पार्ट है उसको जो है काफ़ी अच्छी जो है स्ट्रेंथ जो है गेन करेगा। नोट देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, curing in normal weather conditions, यानी कि सामान्य मौसम की जो परिस्थितियां होती हैं, यानी कि जब आपका मौसम क्या है सामान्य मौसम है तो उस टाइम में आपका तराई करने का जो आपका समय रहेगा वह आपका रहेगा फाइव टू सेवन डेज, यानी कि अगर सामान्य मौसम है तो सामान्य मौसम के केस में क्या करेंगे आप जो है फाइव टू सेवन डेज़ में जो है आप तराई जो है कर लेंगे five to seven days. But क्या है curing in hot weather conditions यानी कि अगर आपके प्लेन्स की बात करें तो वहाँ क्या होता है, काफ़ी अधिक जो है आपको समर सीज़न आपको देखने को मिलता है, काफ़ी अधिक जो है गर्मी पड़ती है वहाँ। तो आपको क्या करना है हॉट वेदर कंडीशन के केस में जो क्यूरिंग आपको करनी है वह आपकी जो है आपकी कितनी करनी है सेवन टू जो है टेन डेज़ आपको जो है मिनिमम जो है रखनी है। यानी कि कहने का मतलब है अगर जो है सामान्य मौसम की परिस्थितियाँ होंगी तो वहाँ आप कम से कम जो है मिनिमम जो है five to seven days curing करें। और अगर हॉट वेदर कंडीशंस हैं तो आप जो है वहाँ पे जो है क्यूरिंग करें सेवन टू एट डेज़। आप क्या करते हैं, ज़्यादातर कॉन्ट्रैक्टर क्या करते हैं कि साइट पे जो है क्यूरिंग जो है नहीं करवाते हैं, क्योंकि समय को बचाने के लिए अपने लेबर्स के जो है लेबर को जो है बचाने के लिए, ताकि उसका जो है समय वेस्ट ना हो। अब क्या करते हैं, कंक्रीट एक दो बार जो है क्यूरिंग कर भी देंगे तो उसके बाद ज़्यादा क्यूरिंग जो है नहीं करते। बट जहाँ पे क्या होता है, कोई बड़े प्रोजेक्ट या मेगा प्रोजेक्ट चलते हैं तो वहाँ पे क्यूरिंग जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये साइट सुपरवाइजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि कॉन्ट्रैक्टर के जरिए जो है अपने लेबर्स के थ्रू प्रॉपर जो है साइट पर क्यूरिंग हो रही है या नहीं हो रही है, इसे चेक करना। उसके बाद बात करते हैं मेथड्स ऑफ क्यूरिंग, यानी कि तराई करने की क्या क्या मेथड्स होती है फ्रेंड। सबसे पहले स्प्रेइंग, यानी कि स्प्रेइंग के जरिए स्प्रे करना। आप क्या करते हैं, मशीन्स के जरिए जो है स्प्रे करेंगे पानी की फुहार के रूप में। दूसरा आपका क्या है, पॉन्डिंग। स्प्रेइंग को स्प्रेइंग को आप जो है स्प्रिंकलिंग भी कह सकते हैं। जैसे इरिगेशन में क्या होता है, स्प्रिंकलिंग इरिगेशन होती है, तो इस तरीके से जो है स्प्रे या स्प्रिंकलिंग के जरिए कर सकते हैं। पॉन्डिंग यानी कि तालाब बनाकर जब आपने स्लैब में पूरी कंक्रीटिंग कर दी तो उस केस में क्या होता है, आप जो है मैड बनाकर जो है उसमें बीच में जो है पानी भर के जो है पॉन्डिंग जो है बना सकते हैं। उसके बाद क्या था, वेट का कवरिंग और सरफेस, यानी कि जूट की बोरियाँ क्या करते हैं आप, जूट की बोरियों को जो है उस स्लैब के ऊपर जो है बिछा करके जो है उसमें पूरा पानी से जो है उन्हें भर दीजिए, यानी कि गीली जूट की जो बोरियाँ हैं उन्हें आप जो है पूरी सरफेस पर भिगा दीजिए। जैसे कॉलम की कास्टिंग होती है तो क्या करते हैं, कॉलम के चारों ओर जो है जब हम उसकी शटरिंग खोल देते हैं तो कॉलम के चारों ओर जो है गीली जूट की बोरियों को जो है भिगा के जो है लपेट देते हैं और उनकी प्रॉपर जो है क्यूरिंग करते रहते हैं, तो काफ़ी जो है ज़्यादा वेट पोर्शन जो है उस कंक्रीट पोर्शन को जो है एब्जॉर्ब करने के लिए जो है मिल जाता है। उसके बाद बात करते हैं स्टीम क्यूरिंग, यानी कि भाप के जरिए भी तराई होती है, यानी कि ऐसी ऐसी भाप क्या होता है मशीन्स हैं जिनके जरिए जो है भाप के द्वारा भी जो है कंक्रीट पोर्शन की जो है तराई जो है होती है। उसके बाद बात करते हैं एप्लीकेशन ऑफ क्यूरिंग केमिकल्स। तराई करने के लिए ऐसे प्लेसेस जहाँ पर क्या होता है प्रॉपर हमारे पास पानी की जो है खपत नहीं है या पानी की कमी होती है, तो इन जगहों पर इन जगहों पर इन जगहों पर क्या होता है कि जो है क्यूरिंग केमिकल्स का यूज करके जो है उनके अनुप्रयोग से जो है आप जो है प्रॉपर जो है क्यूरिंग जो है कर सकते हैं, प्रॉपर क्यूरिंग जो है कर सकते हैं। उसके बाद क्या होता है हाउ, उसके बाद बात क्या होता है कि how we can test cement at site. Friends क्या होता है कि सीमेंट की हम जो है साइट पर आ, क्या होता है कि सीमेंट की जो है साइट पर जो है क्यूरिंग कैसे कर सकते हैं। फ्रेंड्स थोड़ा जो है डिस्टर्ब हो गया आपका, जो है लाइट जो है चले गई है अभी जो है कोई प्रॉब्लम नहीं, बट आप यहाँ देखिए how we can test जो है सीमेंट एट साइट। आप जो है साइट पर वर्क कर रहे हैं, तो आपका जो है साइट पर जब आप वर्क कर रहे हैं तो आप जो है सीमेंट को जो है प्रॉपर जो है कैसे यूज़ करेंगे तो साइट पर। तो सबसे पहली बात देखिए आप जो है साइट पर सीमेंट के टेस्ट के लिए आप जो है एक करते हैं कलर टेस्ट, एक करते हैं float test, date of packing, rubbing and hand insertion. यानी कि सबसे पहले देखिए कलर टेस्ट, जब भी आप सीमेंट के बैग को खोलें, जो भी आपका साइट पर ओपीसी आ रहा ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट या आपका पोर्टलैंड पोजोलोना सीमेंट पीपीसी आ रहा है, तो उसके आप बैग को खोलिए, एक बैग को खोलिए टेस्ट के रूप में, उसका जो कलर है आपको जो है ग्रीनिश ग्रे यानी कि हरा धूसर अगर कलर दिखता है तो यानी कि आपका वो सीमेंट जो है यूज करने लायक है, ये चेक कर लीजिए। उसके बाद आप जो है फ्लोट टेस्ट करें। फ्लोट टेस्ट में आप क्या करेंगे कि एक बकेट आपने साइड पर पानी का लेना है, उसमें आपने क्या करना है कि जो है एक अपनी जो है हथेली से क्या करना है, सीमेंट पकड़ करके जो है बैग से उस बाल्टी में जो है डालना है ऊपर से। अगर क्या होता है the particle should be float for जो है सम टाइम से बिफोर it sinks, यानी कि जैसे ही आप जो है एक मुट्ठी सीमेंट साइड में क्या करते हैं उस बकेट के ऊपर डालते हैं पानी के ऊपर, तो आपके जो सीमेंट के जो पार्टिकल्स हैं, जो ग्रीनिश ग्रे कलर का आपका सीमेंट पार्टिकल्स है, वह जो है कुछ देर तक पानी में जो है तैरना चाहिए, उसके बाद ही जो है यह जो है डूबना चाहिए। ऐसा ना हो कि यह पहले जो है डालते ही जो है नीचे डूब जाए बाल्टी में, ऐसा नहीं होना चाहिए। कुछ समय जो है वह ऊपर से पार्टिकल्स तैरने चाहिए, फ्लोट करने चाहिए, उसके बाद ही जो है वो सिंक होने चाहिए। तो क्या है कि the particle should be float for some time से बिफोर it sinks, यानी कि डूबने से पहले जो है कुछ समय जो है पार्टिकल्स तैरने चाहिए। तीसरा टेस्ट आपका इंपॉर्टेंट है सीमेंट का साइट पर, डेट ऑफ पैकिंग। फ्रेंड क्या होता है जब आपके ओपीसी या पीपीसी, क्या होता है कि जो आपका इंडिया है, इंडिया में जनरली भी यूज जो है M thirty three, M forty three and M fifty three grade जो है सीमेंट बैग्स यूज। तो हम भारत में क्या करते हैं ज़्यादातर जो है एम थर्टी थ्री, एम जो है फोर्टी थ्री और एम फिफ्टी थ्री ग्रेड का सीमेंट जो है आपका यूज करते हैं, चाहे वो ओपीसी हो या पीपीसी हो। तो अब डेट ऑफ पैकिंग क्या होती है आपकी साइट पर जो है आप उस सीमेंट बैग में देखेंगे कि इसकी डेट ऑफ पैकिंग क्या है। डेट ऑफ पैकिंग जो है three month from the date of manufacturing. आपको क्या देखना है कि जब भी मैन्युफैक्चर या सीमेंट हुआ है तब से आपको तीन महीने देखना है कि इसकी डेट अभी है या नहीं है यूज करने से पहले। क्या है कि आपका जो है क्या है कि three three months from the, आपने क्या चेक करना है कि three month from the date of packing, from the manufacturing date या डेट ऑफ पैकिंग तीन महीने तक आप यूज कर सकते हैं। तीन महीने के बाद जो है आपका सीमेंट जो है आपका एक्सपायर है। अगर आप कोई बड़ा कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो उसके में जो है उसे बिल्कुल भी यूज नहीं कीजिए, क्योंकि उसकी क्या होता है स्ट्रेंथ जो है डिक्रीज हो जाती है। रबिंग एक टेस्ट आप ऐसा कर सकते हैं, सीमेंट के बैग को खोल के जो है उसमें अपनी फिंगर्स के जरिए जो है उस सीमेंट का फिंगर्स में जो है इस तरीके से रब कीजिए। तो आप जब आप रबिंग करेंगे यानी कि रब करेंगे सीमेंट को, तो आपकी फिंगर्स में आपको क्या होना चाहिए, एकदम जो है फील स्मूथ जो है आपको जो है एकदम स्मूथ जो है फील होना चाहिए, यानी कि एकदम जो है मुलायम आपको ऐसा महसूस होना चाहिए। तो अगर ऐसा महसूस होता है या आपको जो है थोड़ा ठंडक जैसी महसूस होती है तो आपका सीमेंट जो है प्रॉपर जो है साइड पर जो है वर्किंग के लिए जो है क्या है वर्किंग के लिए बेस्ट है। अदरवाइज आप उसे जो है डिनाई कर दें, एकदम मना कर दें। हैंड इंसर्शन हैंड इंसर्शन क्या है? जब आप जो है it if hand is inserted in a bag of cement it feel coldness यानी कि जैसे ही सीमेंट के बैग को आप खोलते हैं, आप उसके अंदर जो अपने हाथ को जो है इस तरीके से उसमें इंसर्ट कीजिए, अंदर जो है बैग में डालिए, आपको जो है एकदम जो है ठंडा यानी कि कोल्डनेस अगर फील होती है तो आपका सीमेंट जो है बेस्ट है। उस केस में आप जो है इसको आसानी से जो है यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ देखिए नोट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको जो है आना चाहिए साइड पर अगर आप वर्क करते हैं। क्या है कि एट ज़ीरो डिग्री सेल्सियस अगर टेम्परेचर आपका, जो आपका क्लाइमेट है जहाँ आप काम कर रहे हैं, वहाँ का टेम्परेचर अगर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है तो उस केस में क्या होता है फिफ्टी स्ट्रेंथ आपकी फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ जो है आपकी गेन होती है। अगर आपका क्लाइमेट का temperature proper zero degree Celsius अगर वहाँ का, उस टाइम आप जो है कंक्रीटिंग कर रहे हैं ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पर तो आपको कितनी फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ ही जो है गेन हो पाएगी। हंड्रेड की केवल फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ मिलेगी, आपको फिफ्टी परसेंट स्ट्रेंथ जो है डिक्रीज होगी। तो कोई फ़ायदा नहीं है। उसके बाद क्या होता है, कहीं टेम्परेचर क्या होता है आपका माइनस टेन डिग्री सेल्सियस होता है, माइनस में टेम्परेचर गया है टेन डिग्री सेल्सियस तो उस केस में आपकी जो स्ट्रेंथ मिलेगी आपको कंक्रीटिंग की या कास्टिंग की, वो थर्टी परसेंट स्ट्रेंथ ही जो है आपका कंक्रीट जो है ग्रहण करेगा। तो सेवेंटी परसेंट स्ट्रेंथ का आपको जो है इस केस में जो है लॉस हो जाएगा। काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है अगर आप साइट पर वर्क करते हैं क्या क्या सीमेंट के टेस्ट हैं, कैसे आप क्यूरिंग करते हैं, कितनी क्यूरिंग करनी चाहिए क्या क्या टेम्परेचर रहेगा क्या क्या जो है क्यूरिंग की जो भी मेथड्स हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं फ्रेंड्स। अगर आप साइट पर वर्क करते हैं तो आपके लिए जो है काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाले हैं। अगर आपको फ्रेंड्स ये पॉइंट्स जान के जो है आपको अच्छा लगा, प्लीज़ चैनल लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें। जो नए चैनल के साथ जुड़े हैं, चैनल को जो है बेल आइकन प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.